राशि वालों के लिए 2022 शुभ संकेत लेकर आ रहा है। अगर आपने पासपोर्ट नहीं बनवाया है तो बनवा लें, क्योंकि आपके विदेश जाने की संभावनाएं कहीं ज़्यादा बढ़ती नज़र आ रही हैं। या mithun राशि वालों के लिए बाहर घूमने के अवसर भी नज़र आ रहे हैं। नौकरियों को लेकर वाद विवाद थोड़ा सा चलता रहेगा, लेकिन जो लोग नौकरी पर हैं उनको धन संबंधी काफ़ी अच्छा प्राप्त होने के आसार नज़र आते हैं। परिश्रम का अच्छा फल प्राप्त होगा। फरवरी और मार्च के भाग्य साथ मिलेगा। धन की प्राप्ति होगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा, आपकी चिंता दूर होगी। अप्रैल और मई में सरकार से संबंधी काम बनेगा। स्वास्थ्य को लेके थोड़ा सचेत रहें, क्योंकि स्वास्थ्य आपका डामाडोल नज़र आता है, लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है, स्वास्थ्य फिर रिकवरी हो जाएगा। आपके खर्चों में वृद्धि होगी, बाधाएं दूर होंगी, कार्य में सफलता भी मिलेगी। जून जुलाई व्यापार में सफलता मिलेगी, धन लाभ भी होता नज़र आ रहा है। अगर आपका कहीं प्रेम चल रहा है तो उसमें थोड़ी सी विवादित बातें होने की आशंका नज़र आती है, लेकिन अगर आप धैर्य से काम लेंगे तो प्रेम भी आपका लौटकर वापस आ जाएगा। शिक्षा की बात करें तो शिक्षा को लेकर कई सारे स्कोप खुलते नज़र आ रहे हैं, यानी कि शिक्षा में अगर आप थोड़ा सा भी मेहनत कर लेंगे तो आपको उत्तीर्ण या आपका जो लक्ष्य है वहाँ तक पहुँचने से आपको कोई भी नहीं रोक सकता है। नए बिजनेस की शुरुआत करने के लिए आप बिल्कुल सही समय है, आप कर सकते हैं। ज़मीन जायदाद जैसे विवादों में फंसे हुए कार्य भी सुलझेंगे। हस्बैंड वाइफ की नोक झोंक लगातार बनी रहेगी, लेकिन साथ में बैठ के उस बात का सॉल्यूशन करने से भी आपको निजात मिलेगा। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और जाते जाते घंटी का बटन ज़रूर दबाएं ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पर सबसे पहले।